यस, गुड इवनिंग एवरीवन। आज की इस लेक्चर में हम लोग देखने जा रहे हैं आपकी जो मई 2023 का पेपर होने वाला है उसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के लिस्ट अकाउंटेंसी के लिए। देखो, ग्रुप वन की अगर बात करूँ, अगर हम बात करें ग्रुप वन की पेपर की, तो ग्रुप वन क्लियर करने के लिए आपको दो पेपर बहुत ही इंपॉर्टेंट है। प्रैक्टिकल पेपर जिसमें आपको अच्छा मार्क्स स्कोर करना पड़ेगा, एक अकाउंट और दूसरा कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटिंग। पहली चीज तो आपको ये याद रखना है कि account and cost and management accounting में आपको अच्छा स्कोर करना है ग्रुप क्लियर करने के लिए या फिर रैंक लेके आने के लिए। दूसरी बात कि अगर थोड़ी बहुत भी आप अच्छे से एनालिसिस करके पढ़ें तो 85 प्लस मार्क्स ले आना बहुत ही आसान है अकाउंटेंसी में, ठीक है। तो दोनों बातों को कंसीडर करो। अगर आपको अच्छे मार्क्स ले आने हैं तो आपको बिल्कुल जो चीजें मैं कंसीडर कर रहा हूँ उसको ध्यान देना चाहिए अपनी प्रिपरेशन में। देखो, ऐसा बिल्कुल पॉसिबल है कि कुछ ऐसे टॉपिक है जो हम लोग कवर करें यहाँ पे और उससे क्वेश्चन आए, लेकिन मेजॉरिटी ऑफ क्वेश्चन यहाँ से आएँगे। मेजॉरिटी ऑफ क्वेश्चन जो एनालिसिस, क्योंकि जो पास्ट ईयर में जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं या पूछते हैं उस पैटर्न पे बेस्ड करके एनालिसिस करके ये पैटर्न मैंने बनाया है, ठीक है। पिछले अटेम्प्ट में भी अगर आप ध्यान देखोगे तो बहुत सारे क्वेश्चन हमारे प्रिडिक्शन से आई थी, तो वो चीज आपको ध्यान देना है। सारे टॉपिक के ऑलमोस्ट एक आध क्वेश्चन मैंने इंपॉर्टेंट मार्क भी कर रखे हैं। और जो मई 2023 का अटेम्प्ट है, मई 2023 का अटेम्प्ट है, ये आपके लिए एक गोल्डन अटेम्प्ट है, क्योंकि देखो उसके बाद नया कोर्स आने वाला है, ठीक। जो बच्चे रह गए हैं पुराने कोर्स में उनके लिए भी इंपॉर्टेंट अटेम्प्ट है, और जिनका फर्स्ट अटेम्प्ट है, तो कहते हैं ना first attempt is a golden attempt, उनके लिए भी इंपॉर्टेंट अटेम्प्ट है। आपको इसी अटेम्प्ट में क्लियर करना है। चलो, अगर एएस की बात करूँ <coughs> तो एएस में AS ten, twelve, sixteen and AS three, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है, आपको देख के जाना है। इसमें से तीन एएस तो आएँगे आएँगे, ठीक। AS twelve, ten and sixteen very very important. AS three क्या है? कैश फ्लो स्टेटमेंट। इससे हर एक अटेम्प्ट में लगभग छोटा या बड़ा क्वेश्चन आते रहता है। कैश फ्लो अलग से आपके चैप्टर है, ठीक है। मॉड्यूल टू में कैश फ्लो स्टेटमेंट कवर्ड है, तो कैश फ्लो स्टेटमेंट आपको पढ़ना ही पढ़ना है, इसीलिए मैंने ए एस थ्री भी लिखा। इसके बाहर देखो, पढ़ना आपको हर एक सिलेबस है, फुल कवर करना है। ये क्या है फिर? तो ये है कि कौन सी पोर्शन है, कौन सी क्वेश्चन है जिसको आपको कम से कम अच्छे तरीके से कवर करके जाना है एक अच्छा मार्क्स स्कोर करने के लिए। उसके बाद ए एस वन से भी कई बार छोटे मोटे एक आध टॉपिक है ए एस वन में जिससे क्वेश्चन बनते आ सकता है। ए एस थर्टीन आपको देख के जाना है, क्यों? यहाँ पे जो इन्वेस्टमेंट अकाउंटिंग है ए एस थर्टीन का <coughs> तो वो आपके चैप्टर्स में है, तो वो आपको पढ़ना ही है, तो ए एस थर्टीन भी आपको पढ़ना है, ठीक। ये इंपॉर्टेंट अकाउंटिंग स्टैंडर्ड में मार्क करके जाता हूँ। Ten, twelve and sixteen most important है। एस थ्री एंड थर्टीन आपके सिलेबस का पार्ट है, तो आपको पढ़ना पड़ेगा थोड़ा बहुत। और ए एस वन से भी क्वेश्चन आते हैं एक आध छोटे मोटे।
फ्रेमवर्क की बात करूँ तो तीन क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है फ्रेमवर्क में, जिसमें मुझे ऐसा लगता है कि गोइंग कंसर्न एजुम्पशन पे, ठीक है, फंडामेंटल अकाउंटिंग एजुम्पशन जो तीन होते हैं उसमें गोइंग कंसर्न एजुम्पशन पे एक इलस्ट्रेशन वन है, देख के जाना। <coughs> एलिमेंट ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट पे जो अकाउंटिंग इक्वेशन बनता है, asset minus liability is equal to equity, इस पे क्वेश्चन इस अटेम्प्ट में पूछा हुआ था नवंबर 22 में। तब भी एक क्वेश्चन जो मैंने लिखा है ये टेस्ट योर नॉलेज का टू, यानी कि लास्ट में चैप्टर खत्म होने के बाद जो प्रैक्टिकल क्वेश्चन है उसका हेडिंग देखोगे आप टेस्ट योर नॉलेज करके है बुक में, इंस्टीट्यूट की बुक में, और इंस्टीट्यूट का जो मटेरियल पड़ा हुआ है उसी मटेरियल को मैं बोल रहा हूँ, ठीक है, उसका क्वेश्चन नंबर टू देख लेना, काम चल जाएगा। कैपिटल मेंटेनेंस पे एक इलस्ट्रेशन फोर देख लेना, काम चल जाएगा, ठीक। तीन क्वेश्चन देखना फ्रेमवर्क से। मॉड्यूल टू की बात करूँ तो thirty two thirty five marks का वेटेज रखता है। Module two is also important. देखो मोटा मोटी अगर मॉड्यूल टू में देखोगे ना तो छोटे मोटे बहुत सारे टॉपिक हैं, ठीक। अगर पहला टॉपिक कवर करूँ financial statement of a company, तो इसमें छोटे मोटे ये सारे टॉपिक है जिसमें preparation of financial statement schedule three पे क्वेश्चन आ चुका है, बड़ा क्वेश्चन, तो इस बार हो सकता है एक छोटा क्वेश्चन आए, कंसेप्ट आपको याद होगा, बन जाएगा वैसे टाइप का। मैनेजरियल रिन्यूमरेशन से कंटिन्यूअस थ्री अटेम्प्ट से क्वेश्चन आ रहा है कि एक तो इफेक्टिव कैपिटल निकालिए, लॉस के केस में इफेक्टिव कैपिटल के बेसिस पे रिन्यूमरेशन दिया जाता है, और कितना रिन्यूमरेशन होगा बताइए। छोटा सा कंसेप्ट है, याद करके जाना, हो सकता है क्वेश्चन ना भी आए। Dividend in case of loss, ठीक है, रूल थ्री जो लगता है ये लॉ में भी है, अकाउंट में भी है, इस पर एक क्वेश्चन बनता है, अगर अकाउंट की बुक में ना दिखे तो लॉ के बुक से देख लेना। एक क्वेश्चन कि कैसे निकालेंगे कि मैक्सिमम कितना डिविडेंड दिया जा सकता है लॉस के केस में, वो क्वेश्चन देख के जाना। कैश फ्लो स्टेटमेंट ये आपको रिवाइज करना ही है, ठीक है, तो कैश फ्लो स्टेटमेंट देख के जाना, कोई बात नहीं, कैश फ्लो स्टेटमेंट इंपॉर्टेंट है और कैश फ्लो स्टेटमेंट से बार बार छोटा सा भी क्वेश्चन पूछ देता है कि इन्वेस्टिंग का कैश फ्लो निकालिए या फिर ऑपरेटिंग का निकालिए, ठीक। पीएल अप्रोप्रिएशन पे एक क्वेश्चन बनता है, अलग से पंद्रह मिनट का वीडियो पड़ा हुआ है, आप देख सकते हैं, ये क्वेश्चन मैंने पिछले टाइम में कराया भी था। रेसिड्यूअल टॉपिक पे अगर मैं बात करूँ तो देखो <coughs> मॉड्यूल टू में pre and post incorporation, bonus share and right share का treatment, accounting entry, redemption of preference share and redemption of debenture. Debenture का अगर आप बोलो तो क्वेश्चन नंबर सिक्स इलस्ट्रेशन का, और पीछे जो क्वेश्चन दिया है टेस्ट और नॉलेज का टू और थ्री, ये तीन क्वेश्चन आपको देख के जाना है। रिडम्पशन ऑफ प्रेफरेंस शेयर का मैं बोलूँ तो टेस्ट और नॉलेज यानी कि जो चैप्टर खत्म होने के बाद प्रैक्टिकल क्वेश्चन दिए उसका दो नंबर और तीन नंबर आपको देख के जाना है। ये सारा क्वेश्चन मैं इंस्टीट्यूट की बुक से बता रहा हूँ, ठीक है। बोनस एंड राइट शेयर के लिए आपको टेस्ट योर नॉलेज का जो बोनस एंड राइट का चैप्टर है उसमें जो टेस्ट योर नॉलेज यानी कि चैप्टर खत्म होने के बाद लास्ट जो प्रैक्टिकल क्वेश्चन है उसका क्वेश्चन नंबर सिक्स आपको देख के जानी है।
मेरा अनुमान है कि bonus and preference and debenture का कोई मिक्स करके एक क्वेश्चन दे सकता है, हर एक चैप्टर पे डेडिकेटेड क्वेश्चन नहीं पूछेगा, ठीक है। इसलिए मैंने वैसे ही क्वेश्चन मार्क करे हैं जिसमें एक बैलेंस शीट हो, कुछ एडजस्टमेंट हो कि प्रीफरेंस भी रिडीम्ड हो रहा है, बोनस भी इशू हो रहा है, इन्वेस्टमेंट भी बिक रही है, और ऐसे टाइप का क्वेश्चन आपसे पूछे। पिछली बार मैंने बोला था डिबेंचर से एक्सक्लूसिव क्वेश्चन आएगा लेजर का, डिबेंचर से आया भी था। इस बार मुझे लगता है डिबेंचर से, ताकि ये छोटे वाले क्वेश्चन आएंगे, ठीक। <coughs> तो मैंने ये मार्क किया हुआ है, ये क्वेश्चन आपको रिवाइज करके जरूर जाना है। मॉड्यूल थ्री की बात करूं तो मॉड्यूल थ्री में आता है डिपार्टमेंट अकाउंट, और डिपार्टमेंट अकाउंट में देखो ये छोटे मोटे टॉपिक बनते हैं। एक तो अनरियलाइज प्रॉफिट आपको निकालना चाहिए, आना चाहिए। टेस्ट और नॉलेज का क्वेश्चन नंबर टू, यानी कि मॉड्यूल जो अपना है इंस्टीट्यूट का, उसके पीछे जो प्रैक्टिकल क्वेश्चन है, दो नंबर क्वेश्चन देख के जाना। डिपार्टमेंट ट्रेडिंग पीएल, पिछले दो तीन अटेम्प्ट से ये क्वेश्चन पूछ रहा है, नहीं भी पूछ सकता है, पर आपको देख के जाना डिपार्टमेंट में डिपार्टमेंट का ही ट्रेडिंग पीएल बनाने नहीं आया तो आप पढ़ के क्या गए फिर, ठीक। तो उस पर मैंने दो इलिस्ट्रेशन दिया है अच्छे, इलिस्ट्रेशन टू यानी कि जो चैप्टर के बीच में जो क्वेश्चन होते हैं जिसको इंस्टीट्यूट इलिस्ट्रेशन कहता है, एंड फोर वो देख लेना। मैनेजर कमीशन पे क्वेश्चन है इलिस्ट्रेशन फाइव, ये देख लेना, ठीक है। नॉर्मल जीपी एंड डिस्काउंट, इसके बेस पे भी एक कंसेप्ट क्वेश्चन है, आपको कहाँ मिल जाएगा, तो ओल्ड कोर्स का जो प्रैक्टिस मैनुअल है इंस्टीट्यूट की बुक पे, आप वहां से देख सकते हैं, या फिर जिस भी टीचर का आप बुक रिफर कर रहे हैं हंड्रेड परसेंट ये वाला जो क्वेश्चन है वो उस टीचर के बुक में होगा ही होगा, ठीक है। कि जीपी रेट लगाने के लिए आपको नॉर्मल जीपी निकाल के फिर डिस्काउंट घटाओगे तो एक्चुअल जीपी आएगा, ये वाली क्वेश्चन आपको क्लिक कर रहा होगा। Memorandum stock and department markup account, ठीक। <coughs> ये जब भी मैं पढ़ाता हूँ हमेशा बोलता हूँ ब्रांच पढ़ने के बाद, ब्रांच में जो स्टॉक एंड रिटर्न मेथड है उसके बाद करना चाहिए, क्योंकि वो कंसेप्ट जब आपको क्लियर हो जाएगा तो आराम से ये भी बन जाएगा। इस पे क्वेश्चन है टेस्ट नॉलेज का क्वेश्चन नंबर फोर, आप देख लेना। ब्रांच अकाउंटिंग पे आओ, देखो ब्रांच अकाउंटिंग में जो भी क्वेश्चन का रेफरेंस दिया है मैंने चार पांच <coughs> वो मैंने ओल्ड कोर्स का एडवांस अकाउंट का प्रैक्टिस मैनुअल से दिया है, और ये पड़ा हुआ है इंस्टीट्यूट की आईसीएआई का जो वेबसाइट है उस पर आप टाइप करो, गूगल पे टाइप करोगे old course advance account practice manual, पहला लिंक वही खुलेगा और खुल जाएगा आपको, ठीक है। तो ओल्ड कोर्स का प्रैक्टिस मैनुअल में ये क्वेश्चन है, आपके टीचर के भी बुक में होंगे, पर रेफरेंस मैंने इंस्टीट्यूट के बुक से दिया है कि सारे बच्चे के लिए आसान हो जाए ये चीज। <coughs> हम देखो ब्रांच अकाउंटिंग में एक तो डिपेंडेंट ब्रांच का चार मेथड है, ये बनता है। इंडिपेंडेंट ब्रांच पे जर्नल पूछ सकता है या फिर ट्रेडिंग एंड पीएल अकाउंट बोलेगा। हेड ऑफिस एंड ब्रांच का कंसोलिडेट करके बनाइए। लास्ट फॉरेन ब्रांच, देखो फॉरेन ब्रांच का क्वेश्चन ब्रांच अकाउंटिंग में थोड़ा फ्रीक्वेंसी में कम आता है, ठीक। <coughs> अब यहाँ पे बहुत अटेम्प्ट से, पिछले तीन अटेम्प्ट से stock and debtor method continue repeat हो रहा है, ठीक है। पिछले अटेम्प्ट में भी हुआ था, उससे पिछले में भी देखोगे तो, तो हो सकता है इस अटेम्प्ट में स्टॉक एंड डेटर मेथड ना पूछ के डेटर मेथड या होलसेल मेथड यहाँ से क्वेश्चन पूछे। एक एक क्वेश्चन ही मार्क किया है, क्वेश्चन नंबर फोर प्रैक्टिस मैनुअल का क्वेश्चन नंबर थर्टीन, एक क्वेश्चन नंबर टेन कर लेना, ये <coughs> सॉरी ये भी रिवाइज हो जाएगा। अगर इंडिपेंडेंट का जर्नल बोलो, मेरे हिसाब से तो सबसे बेस्ट क्वेश्चन इंस्टीट्यूट को जर्नल पूछना चाहिए, पिछले बहुत अटेम्प्ट से पूछना ही रहा है। ओल्ड कोर्स जो था, इससे पहले जो कोर्स हुआ करते थे उसमें जर्नल हम स्पेशली बच्चों को बोलते थे कि जर्नल आपको पढ़ के जाना है, जर्नल एंट्री करने नहीं आया तो हमेशा हर एक दूसरे तीसरे टाइम में एक बार जर्नल पूछता था, ठीक। एटलीस्ट बड़े क्वेश्चन में नहीं तो लास्ट क्वेश्चन जो होता है पांच पांच मार्क्स में उसमें पूछता था। नए कोर्स में उतना नहीं पूछता, ये जो आप लोगों का कोर्स चल रहा है, ठीक है। तो जर्नल एंट्री आपको आनी चाहिए, ठीक है। इंडिपेंडेंट में जर्नल एंट्री इंपॉर्टेंट है। कंसोलिडेटेड, ये जो ट्रेडिंग अकाउंट मैंने बोला है एचओ और ब्रांच का, ये फाइनल अकाउंट मेथड जिस बच्चे का रिवाइज है ये भी कंप्लीट हो जाएगा। तीन क्वेश्चन मैंने दिया है, ठीक है, जो ये तीनों कवर, ये ये सेकंड टॉपिक कवर करता है, seven number, nine number, eighteen number, जिसमें से seven and nine number, eighteen number I think journal entry है and seven and nine number normal practical question है। फॉरेन ब्रांच की करूँ तो internal, integral and non integral है। एस इलेवन अगर आपके सिलेबस का पार्ट तो है, रिवाइज करोगे तो एस इलेवन में भी कवर्ड है। एंड ट्रायल बैलेंस को कैसे कन्वर्ट करना है, कन्वर्जन रूल आपको पता है, तो ट्रायल बैलेंस कन्वर्ट करके आप profit and loss account, trading account easily बना सकते हैं। एक क्वेश्चन देख के जाना है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, ठीक है। मैक्सिमम फोकस आपको कहाँ रखना है, ट्रायल बैलेंस का कन्वर्जन सही होना चाहिए, ठीक। आ गया। यहाँ पे ऊपर मैंने एक चीज के बारे में बोली नहीं, प्री एंड पोस्ट, इस पे थोड़ा आपको ध्यान रखना है। Pre and post incorporation profit पे एक तो ये इंपॉर्टेंट है, हर एक अटेम्प्ट में आता ही आता है और बहुत क्वेश्चन प्रैक्टिस करने की जरूरत नहीं। दो ऐसे स्टैंडर्ड क्वेश्चन प्रैक्टिस करना जिसमें रेंट का एडजस्टमेंट, सैलरी का एडजस्टमेंट, ग्रॉस प्रॉफिट रेशियो निकालने का कुछ ऐसा क्वेश्चन जिसमें ऑलमोस्ट सारे कवर्ड हो, वैसा आपको करके जाना है, ठीक है। अब आते हैं इसके बाद इन्वेस्टमेंट अकाउंटिंग में। कंटिन्यूअस इन्वेस्टमेंट अकाउंटिंग में देखो दो अटेम्प्ट से शेयर के ऊपर क्वेश्चन पूछ रहा है, कई बार मिक्स भी पूछ सकता है, छोटा छोटा दो तीन एंट्री शेयर का, दो तीन एंट्री डिबेंचर का। मुझे ऐसा लगता है पता नहीं इंटरेस्ट बियरिंग सिक्योरिटी पे पूछना चाहिए, बहुत अटेम्प्ट हो गया है, डिबेंचर बॉन्ड पे क्वेश्चन आने की प्रोबेबिलिटी ज्यादा है। एक क्वेश्चन तो दोनों पे करके जाना वैसे, ठीक है। इंश्योरेंस में बहुत important, loss of stock, loss of profit दोनों इंपॉर्टेंट है। ये थोड़ा ज्यादा इंपॉर्टेंट है, loss of stock frequently repeat होते रहते हैं, पर आपको दोनों का कॉन्सेप्ट छोटा सा तो चैप्टर है, देख के जाना है। हायर परचेज पे छोटा क्वेश्चन नहीं पूछेगा, इस बार एक प्रॉपर क्वेश्चन पूछना चाहिए जो एसेट रिपोजिशन का एक क्वेश्चन है, ठीक है। हैप्पी वाला जो क्वेश्चन है, या फिर आपके बुक में किसी और नाम से हो सकता है कि तीन एसेट दिया, डिफॉल्ट हुआ पहला पेमेंट के बाद, उसके बाद दो एसेट रिपोजेस करके लाए, ठीक। डेप्रिसिएशन जो है वो नॉर्मल डेप्रिसिएशन 25% है, पर रिपोजिशन करते टाइम रिपोजेस वैल्यू निकालने के लिए डेप्रिसिएशन 30% कंसीडर किया गया। ये क्वेश्चन बुक में आपके होना चाहिए, इंस्टीट्यूट की भी बुक में है। ये क्वेश्चन आपको जरूर देख के जाना है और हायर परचेज इंस्टॉलमेंट सेल का जो डिफरेंस है ये भी आपको जरूर देख के जाना है। इन सारों चीजों को कवर करके आपको बढ़िया से पढ़ाई करके जाना है। 100% आपका 85 प्लस मार्क्स आएगा आएगा, ठीक है। अच्छे से पढ़ाई करो। साथ ही में बहुत सारे बच्चों ने कमेंट में ये लिखा था कि सर प्रीफरेंस शेयर का रिडीम्पशन, कुछ बच्चों ने बोला था ए एस टू, कुछ बच्चों ने फ्रेमवर्क, और भी आपको जो जो चैप्टर चाहिए आप लिखिए। अब सारे वीडियो एंड लेक्चर अपलोड होंगे आप लोगों के लिए, ठीक है। हम कनेक्टेड रहेंगे। चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो। आगे बहुत सारी वीडियो आने वाली है एग्जाम से related, revision lecture, marathon lecture, important question and Feb के बाद मैं टोटली कनेक्टेड रहूंगा। मिड फैब के बाद आपके बाद जो ढाई महीने बचेगा उसमें एक एक दिन आपके साथ लग के आप लोगों का प्रैक्टिस करवाऊंगा कि आप लोगों का अटेम्प्ट मई 2023 में 100% निकले, ठीक है। चलो मिलते हैं आप लोगों से अगली वीडियो में।